सातवां अध्याय, दो वरदान।
राम के राज्याभिषेक का प्रबंध पूरा हो चुका था। राजा दशरथ राजमहल में अपने प्रिय स्थान कैकेयी के मनोहारी कक्ष की ओर शीघ्रता से जाने लगे। उनकी आंखों में कैकेयी के सुंदर मुख पर गर्व और प्रसन्नता की चमक देखने की कल्पना थी। वह पहुंच वे शुद्ध हो गए। कैकेयी अस्त व्यस्त सी अपनी शैया पर पड़ी हुई रुदन कर रही थी। राजा उनके पास बैठे और पूछने लगे।
मेरी प्यारी कैकेयी, क्या बात है? आप बीमार दिख रही है।
सुबकते हुए रानी बोली,
मैं क्यों प्रसन्न होंगी? मेरे जीने का कोई अर्थ नहीं रह गया है।
राजा यह सुन हैरान और परेशान हो उठे।
प्रिय रानी, मैंने आपकी सुंदर आंखों में कभी इतनी उदासी नहीं देखी। किस बात से आप इतनी चिंतित और अप्रसन्न हो गई है?
कैकेयी ने राजा को देखा और सुबकते हुए बोली,
आपको स्मरण है, मैंने युद्ध भूमि में आपकी जीवन की रक्षा की थी। उस समय आपने मुझे दो वर मांगने का वचन दिया था। आज मैं वे दोनों वर आपसे मांगना चाहती हूँ। मुझे वचन दीजिए कि दोनों वर मुझे प्रदान करेंगे।
एक पल का विलंब किए बिना राजा दशरथ ने अनुमति दी और कहा,
सूर्यवंशी राजा सदैव अपने वचन का पालन करते हैं। कहिए, क्या इच्छा है आपकी?
गंभीर स्वर में रानी कैकेयी ने अपनी मांगे राजा दशरथ के सामने रखते हुए कहा,
मैं चाहती हूँ भरत को राजा बनाया जाए और मैं यह भी चाहती हूँ कि राम को चौदह वर्षों का वनवास दिया जाए।
यह सब सुनकर राजा मूक रह गए और कुछ भी समझ पाने में असमर्थ कैकेयी से याचना करने लगे।
प्रिय कैकेयी, आपने राम को सदैव उतना ही प्यार दिया जितना भरत को। अभी ये सब क्यों? और कुछ भी मांगिए, आपको अवश्य मिलेगा।
कैकेयी अपने हठ पर अड़ी रही।
आपने मेरे पिता को वचन दिया था कि मेरा पुत्र राजा बनेगा।
कई घंटों तक राजा कैकेयी को अपना मन बदलने के लिए विनती करते रहे। यद्यपि वे जानते थे कि वे अपने वचन से बंधे हुए हैं।
ठीक है, मैं भरत का राज्याभिषेक करूंगा, किंतु राम को वन में भेजने का अपना वर वापस ले लो। राम का स्थान वन में नहीं है।
कैकेयी ने राजा की बात नहीं मानी और अपनी बात पर डटी रही।
राम को वन में जाना ही होगा, यही मेरी इच्छा है।
टूटे हुए हृदय के साथ लड़खड़ाते हुए दशरथ अपने कक्ष में आए। ऐसा लग रहा था मानो उनकी दुनिया नीचे गिरकर बिखर गई। सदमा और अपनी हालत पर लज्जित वे अपने मन में सोचने लगे।
मेरे प्रिय पुत्र राम, अपने पिता को क्षमा कर देना।